अक्सर आपको आपके पेरैंट्स बोलते होंगे कि रात में नाखु नहीं काटो, रात में बाल नहीं कटवाओ, रात में सोई का इस्तमाल नहीं करो तो क्या ये बोलना सही है? और क्या है इसके फिसे की बज़ा? तो आज मैं इस वीडियो में बताने वालों आपको इन सब सवालों के आंसर तो चलिए जल्दी से वीडियो सुरू करते हैं नमस्कार दोस्तों मेरा नमें दिवान शो और स्वागत है आपका ट्वाज जोन इंडिया में सुरू करने से पहले मैं आपको एक स्टोरी बताता हूँ अगर आप इस स्टोरी को समझ जाओगे तो आपको पता चल लाया कि आखिर क्या है रीजन कि हमारे पैरेंट्स ऐसा करने से हमको रोपते हैं जब मैं छोटा था तो रात के 9 या 10 बजे मेरे बड़े भाई मेरा नाखुन ब्लेड से काट रहते अचानक से क्या होगा कि लाइट चली गई अभी दने सेकंड वापस लाइट आई तो ब्लेड मेरे उंगलियों में घुज़े हुई थी तो ये थी कहानी अगर आपको कहान समझ आ गई तो आप बहुत ही जाद इंटेलिजेंट हो अगर आपको नहीं समझ आई तो भी आप इंटेलिजेंट बन जाओगे तो मैं समझाता हूं आपको साइंस के तरीके से कि आखिर ऐसा क्या रीजन है कि रात में हमको नाखुन नहीं काटना चाहिए पुराने जमाने लाइट की बहुत ज्यादा थे उसमें रात में हमेशा अंधेरा रहता था और नाखुन काटना यानि खुद को नुक्单 पहुंचाने जैसा था अक्षरू जमाने के लोग बोलते रहते थे कि रात में ये सब काम मत करो ये अशुब होता है अशुब का मतलब होता है नुक्षान और अगर हम नाखुन काटते समय अपने उंगले काट लेते हैं तो वह होता है अशोब यानि कि खुद का नुक्षान इन सब चीजों को कुछ यह सोकल्ड ग्यानी लोगों नीं अन्धㅵिश्वास से जोड दिया और करते दे कि रात में बाल खटवांगे तो छोड़य लाकर प्रिसान करेज़ वह चोड़य अब बात करता scheint आज की और हर घर में लाइट है आज जो काम हम क क्या हम लाइट यानि कि रोशनी में नाखों नहीं काट सकते हैं और शुप तो तब होगा जब हम कोई गलती करें और गलती तो दिन में भी कर सकते हैं Moral of the story हमें यह सब अंधेरे में करना चाहिए अगर लाइट यान है चाहिए दिन कि नाखों नहीं काट presence प्लीज अंदविश्वास ना फैला अगर आप बच्चे हो और आपके पैरेंट्स आपको ऐसा बोलते हैं तो उनको जाकर यह वीडियो दिखाओ और वो तमाम लोग जो आपको ऐसा बोलते हैं तो उनको जल्दी से वीडियो वाट्शब कर दो तो यह थी पूरी कहानी कि क्यो हमें रात में नाखों नहीं काटना चाहिए इस सवाल को पूछा था गेमिंग मॉंस्टर ने अगर आपके भी दिमाग में ऐसे इंट्रेस्टिंग सवाल आते रहते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं तो आसा करतों आपको यह वीडियो पसंद आया होगा बिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए इंट्रेस्टिंग कोच्छन के साथ तब तक के लिए जय हिन जय भारत